नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9news। स्वागत है आप सभी का हमारे इस खास प्रोग्राम में। प्रोग्राम की शुरुआत हम कर रहे हैं महाराष्ट्र से। महाराष्ट्र में बीते काफी समय से जो सियासी बवाल मचा हुआ है, उन सब के बीच बीजेपी कैसे महाराष्ट्र में अपनी सरकार बनाएगी, इस पर आज बात करेंगे। इसके साथ ही हम बात करेंगे राज ठाकरे की। जी हां, ये वही राज ठाकरे हैं जिन्होंने बीजेपी के कहने पर महाराष्ट्र में भूचाल मचा दिया था। याद होगा ही आपको जब उन्होंने खुले तौर पर ऐलान कर दिया था कि मस्जिद से लाउड स्पीकर हट जानी चाहिए। इसके साथ ही उन्होंने तारीख का भी अल्टीमेटम दिया था। मस्जिद से लाउड स्पीकर तो हटी नहीं, लेकिन राज ठाकरे शांत हो गए। जो राज ठाकरे इतने वक्त से महाराष्ट्र में शांत बैठे थे, जो राज ठाकरे इतने वक्त से महाराष्ट्र में चुप थे, अचानक इस तरह की बातें वो क्यों करने लगे थे? <coughs> हिंदू मुसलमान करना क्यों शुरू कर दिया था? हिंदू मुसलमान करने के पीछे की साजिश क्या थी? और राज ठाकरे या खुद कर रहे थे या बीजेपी की इसमें बड़ी साजिश थी, इस पर भी चर्चा करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं महाराष्ट्र में इस वक्त चल क्या रहा है। दरअसल महाराष्ट्र में इस वक्त ये देखने को मिल रहा है कि एकनाथ शिंदे की वजह से बीजेपी और शिवसेना दोनों फंस गई है, क्योंकि एकनाथ शिंदे ने अभी पूरी तरह से अपने पत्ते नहीं खोले हैं। उन्होंने अभी खुद को उद्धव से अलग नहीं किया है, खुद को बीजेपी के साथ भी नहीं जोड़ा है। एकनाथ शिंदे ये कह चुके हैं कि मेरे साथ 50 विधायक हैं, 50 विधायकों की मेजोरिटी है, चाहे तो देख लीजिए ये तमाम विधायक हमारे साथ ही रह रहे हैं। और ऐसे में उन्होंने ये प्रूफ कर दिया कि भाई हाँ, अगर बात कह रहे हैं तो प्रूफ है, इतने विधायक उनके साथ जुड़े। ऐसे में सवाल खड़ा हो रहा है कि एकनाथ शिंदे क्या वापस उद्धव ठाकरे के साथ जाएंगे? अगर जाएंगे तो क्या वो जगह उन्हें मिलेगी जो चाहिए? काफी समय से उद्धव ठाकरे से नाराज चल रहे एकनाथ शिंदे चाह रहे थे कि महाराष्ट्र के अंदर उन्हें बड़ा पद दिया जाए, महाराष्ट्र के अंदर उन्हें बड़ी जिम्मेदारी दी जाए। इन सब के बीच ये देखने को मिला कि बड़ी जिम्मेदारी तो नहीं मिल पाई, लेकिन कहीं ना कहीं एकनाथ शिंदे का बार-बार पार्टी में अपमान हुआ। ऐसे में शिंदे ने मन बना लिया कि वो पार्टी से ही खुद को अलग कर लेंगे। शिंदे ने खुद को पार्टी से अलग कर लिया, शिवसेना से अलग कर लिया। उद्धव की कुर्सी खतरे में, सरकार गिरने के कगार पर पहुंच चुकी है, बहुत बड़े हद तक पहुंची गई है। तो ऐसे में सीधे तौर पर क्या देखा जा रहा है कि शिंदे की वजह से उद्धव तो फंस गए, लेकिन बीजेपी अपना किनारा लगाने की कोशिश कर रही है। गुवाहाटी में तमाम विधायक मौज उड़ा रहे हैं, अच्छा खाना पीना चल रहा है, अच्छा entertainment हो रहा है, ब्रेकफास्ट अच्छा है, डिनर अच्छा है, लंच अच्छा है, आराम से सब लोग घूम रहे हैं अपना, जिस तरह से हॉलीडे मनाने सभी लोग जाते हैं वेकेशन के तौर पर, कोई मनाली चला जाता है, कोई शिमला चला जाता है, कोई उत्तराखंड चला जाता है, कोई आउट ऑफ इंडिया ही चला जाता है। तो इसी तरह का कुछ जो है देखने को मिल रहा है इन विधायकों के साथ, जिस तरह से वो लग रहा है कि छुट्टी मना रहे हैं और गुवाहाटी में जो मौसम बना हुआ है ऐसे में खूब आनंदित हो रहे हैं। यहाँ पर हम ये बात कर रहे हैं कि एकनाथ शिंदे जो है वो फंसा चुके हैं उद्धव ठाकरे को। उद्धव ठाकरे ने अभी इस्तीफा नहीं दिया है, लेकिन उद्धव ठाकरे इस्तीफा जल्दी दे देंगे क्योंकि शरद पवार ने कह दिया। इन सब के बीच हम यहाँ पर बात कर रहे हैं महाराष्ट्र की। महाराष्ट्र में बीजेपी जो है ये पूरी कोशिश कर रही किसी तरह से सरकार को बना लिया जाए और बहुत बड़े हद तक सरकार बनाने में वो कामयाब भी हो जाएगी। लेकिन अगर सरकार बनती है महाराष्ट्र के अंदर बीजेपी की, तो राज ठाकरे का स्थान कहाँ रहेगा? राज ठाकरे, इसलिए मैंने शुरुआत में ही राज ठाकरे का बयान बताया था, राज ठाकरे ने क्या-क्या किया है बीते कुछ समय में और किसके कहने पर किया है, ये तमाम जानकारियां मैंने अपने दर्शकों को बताई। दरअसल देखा जा रहा है कि महाराष्ट्र में अगर बीजेपी की सरकार बनती है तो राज ठाकरे को वो जगह मिलेगी। क्या कुछ बड़ा इनाम नवनीत राणा को भी दिया जाएगा? क्योंकि नवनीत राणा और यही राज ठाकरे तो थे जिन्होंने महाराष्ट्र में बीजेपी का गेम संभाल कर रखा था, जिन्होंने महाराष्ट्र में बीजेपी के गेम को आगे बढ़ाया। बीजेपी इनके कंधे पर बंदूक रखकर तो चला रही थी, लेकिन अब ऐसे में सवाल रहता है कि नवनीत राणा को क्या इनाम मिलेगा और महाराष्ट्र में अगर सरकार बनती है तो राज ठाकरे को कहाँ जगह मिलेगी, और क्या राज ठाकरे और नवनीत राणा का इस्तेमाल बीजेपी ने किया तो नहीं है? क्योंकि इस तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं, क्योंकि ये चर्चा हो रही है कि महाराष्ट्र में बीजेपी सरकार तो बना लेगी, उनके साथ विधायक भी मौजूद हैं, लेकिन राज ठाकरे दूर दूर तक दिखते नजर नहीं आ रहे हैं। राज ठाकरे का कोई नाम ही नहीं हो रहा है, राज ठाकरे का कुछ आ, जो है चर्चा नहीं हो रही है। हालांकि कुछ पोस्टर महाराष्ट्र में देखने को मिले जिसमें कहा गया कि भाई राज ठाकरे को बीजेपी मुख्यमंत्री बनाए, क्योंकि राज ठाकरे के सहारे महाराष्ट्र में एक नई पहचान बनाने की आ, कोशिश बीजेपी कर रही है और बनाती नजर भी आ रही है। तो यहाँ पर देखा जा रहा है कि फिलहाल राज ठाकरे का जिक्र कहीं नहीं हो रहा है। राज ठाकरे का जिक्र ना देवेंद्र फडणवीस कर रहे हैं, ना बीजेपी के तमाम बड़े नेता कर रहे हैं। और तो और ये भी देखा जा रहा है कि महाराष्ट्र में तो राज ठाकरे की कोई चर्चा ही नहीं हो रही है। तो क्या राज ठाकरे का केवल इस्तेमाल किया गया था? क्या राज ठाकरे को इस्तेमाल करने के बाद बीजेपी ने उन्हें दूध में से मक्खी की तरह निकालकर बाहर फेंक दिया? ये एक बहुत बड़ा सवाल है। और अगर महाराष्ट्र में बीजेपी सरकार बना लेती है, राज ठाकरे को उसमें जगह नहीं मिलती है, तो राज ठाकरे क्या बीजेपी के खिलाफ बगावत कर सकते हैं? राज ठाकरे क्या उद्धव ठाकरे से हाथ मिला सकते हैं? अभी ये देखा जा रहा है उद्धव ठाकरे और राज ठाकरे दोनों के बीच अलग-अलग दूरियां हैं, दोनों अलग-अलग पोजीशन पे दिखते नजर आ रहे हैं। और सीधे तौर पर देखा जा रहा है कि राज ठाकरे जो हैं वो क्या कर रहे हैं। राज ठाकरे ये देख रहे हैं कि भाई अभी महाराष्ट्र में माहौल काफी गर्म है, अभी बीजेपी भी तय नहीं कर पा रही कि भाई सरकार कैसे बनाई जाए, तो वो इंतजार कर रहे हैं, वक्त का इंतजार कर रहे हैं। लेकिन कहीं ऐसा ना हो कि इंतजार की घड़ियां कुछ ज्यादा लंबी हो जाएं, क्योंकि राज ठाकरे की तरफ से अभी कोई बयान सामने नहीं आया।
राज ठाकरे ने अभी अपनी कोई बात नहीं रखी है और ऐसे में देखा जा रहा है कि क्या बीजेपी ने केवल राज ठाकरे का इस्तेमाल करने के लिए ही उन्हें महाराष्ट्र में आगे किया था। दरअसल हिंदू मुसलमान महाराष्ट्र में बहुत हुआ, ये सबने देखा, लेकिन पर्दे के पीछे रहकर बीजेपी चक्रव्यूह रच रही थी, पर्दे के पीछे रहकर बीजेपी षड्यंत्र रच रही थी। बीजेपी ने पर्दे के पीछे रहकर जिस तरह का षड्यंत्र रचा है ये सबने देखा है और सीधे सीधे तौर पर देखा जा रहा है कि बीजेपी की इस रणनीति से, जी हाँ, बीजेपी की इस रणनीति से क्या राज ठाकरे को फायदा मिल पाएगा, राज ठाकरे को क्या बड़े आ, जो है पद मिल पाएगा महाराष्ट्र के अंदर, ये तो फिलहाल देखना होगा। लेकिन जिस तरह से देखा जा रहा है कि शायद राज ठाकरे की गिनती कहीं नहीं हो रही है, राज ठाकरे की चर्चा कहीं नहीं हो रही है, तो क्या राज ठाकरे बगावत कर सकते हैं बीजेपी के खिलाफ? क्या बीजेपी के खिलाफ अगर बगावत कर देंगे तो इसका सबसे बड़ा जो नुकसान है वो बीजेपी को उठाना पड़ेगा, क्योंकि इस वक्त बीजेपी भी मुश्किल में गिरती हुई नजर आ रही है। हालांकि उन्होंने ये कह दिया है कि भाई एकनाथ शिंदे हमारे साथ हैं, हम जो है सरकार बनाने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ये देखा जा रहा है कि अभी जो स्थिति है ये है कि शिंदे ने बीजेपी के साथ होने को पूरे लेकर अभी बात नहीं की है, शिंदे ने अभी पूरा खुलासा नहीं किया है, तो शिंदे की वजह से बीजेपी भी फंसी हुई है, शिवसेना भी फंसी हुई है और कहीं ना कहीं माना जा रहा है कि शायद शिंदे की वजह से ही और मुश्किल महाराष्ट्र में हो सकती है, क्योंकि अगर बीजेपी के साथ शिंदे होते तो बीजेपी बहुत पहले ऐलान कर देती, भाई हम सरकार बनाने की कैटेगरी पे हैं, हम सरकार बनाने के आखिरी छोर तक हैं और हम इस तारीख को अपना प्रस्ताव पेश कर देंगे। लेकिन अभी क्या देखा जा रहा है कि बीजेपी अभी उस पोजीशन में नहीं है, क्योंकि एकनाथ शिंदे की वजह से मुश्किलें जो हैं वो लगातार बढ़ती चली जा रही हैं। तो फिलहाल ये देखना होगा कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि राज ठाकरे जो है वो बीजेपी के खिलाफ मोर्चा खोल दे, क्योंकि महाराष्ट्र में बीजेपी अगर सरकार बना लेती है तो आ, सबसे बड़ी अगर बात करें तो राज ठाकरे जैसे जो बड़े नेता थे एमएनएस के, तो प्रमुख इन्होंने ही महाराष्ट्र में सबसे पहले मोर्चा संभाला, इन्होंने बीजेपी के रहते काम करना शुरू किया, तो वहीं पर्दे के पीछे रहकर बीजेपी अपना खेल खेलती नजर आई। देखिए सबसे बड़ी बात है कि बीजेपी बहुत पहले से महाराष्ट्र में नजर बनाई हुई थी। बीजेपी ये देख रही थी कि सीएम कुर्सी को कैसे हथियाया जाए, सीएम कुर्सी पर कैसे बैठा जाए। सीएम कुर्सी पाने के लिए बीजेपी बहुत समय से जो रणनीति बना रही थी, ये रणनीति कहीं ना कहीं बता रही थी कि किस तरह के हालात महाराष्ट्र में हैं। हालांकि ये देखना अब दिलचस्प होगा क्या राज ठाकरे को जगह मिल पाएगी महाराष्ट्र के अंदर, और अगर राज ठाकरे को महाराष्ट्र में जगह मिलती है यानी कि बीजेपी सरकार में, तो क्या बड़ा रोल रहेगा उनका। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।